नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में मैट्रिक इंटर परीक्षा में होगा बड़ा बदलाव। मैट्रिक इंटर की मार्च दो हज़ार तेईस में होने वाली एक टर्म की परीक्षा का प्रश्न पैटर्न फिर बदलेगा। चालीस चालीस अंकों की परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव में होगी और बीस अंकों का स्कूल कॉलेज में आंतरिक मूल्यांकन होगा। बता दें, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के सवाल पूरे सिलेबस से पूछे जाएंगे। दो हज़ार बाईस में हुई मैट्रिक इंटर की परीक्षा में आधे सिलेबस से ऑब्जेक्टिव और आधे से सब्जेक्टिव सवाल पूछे गए थे। राज्य सरकार Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के माध्यम से दो हज़ार तेईस की मैट्रिक इंटर की परीक्षा में पूरे सिलेबस से चालीस अंकों की ओ एम आर सीट के लिए ऑब्जेक्टिव सवाल तैयार कराएगी, जबकि उसी सिलेबस के आधार पर चालीस अंकों से लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय सवाल रहेंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने जैक को इसी आधार पर तैयार करने का निर्देश दिया है। बता दें, Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद मैट्रिक इंटर समेत आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं का मॉडल पेपर तैयार करेगा। जे सी ई आर टी ने दो टर्म के निर्णय के आधार पर मैट्रिक व इंटरमीडिएट का मॉडल प्रश्न पत्र का प्रारूप तैयार कर जैक को भेजा था। Jharkhand के Sujit Munda blind T twenty world cup में खेलेंगे। Jharkhand के Sujit Munda T twenty world cup में खेलेंगे। बता दें, राजधानी Ranchi स्थित धुरवा के रहने वाले सुजीत मुंडा का चयन blind T twenty world cup के लिए टीम इंडिया में हुआ है। सुजीत मुंडा उस सत्रह सदस्यीय टीम इंडिया का हिस्सा है जिन्हें चार से सत्रह दिसंबर के बीच आयोजित होने वाले blind T twenty world cup में शिरकत करना है। सुजीत मुंडा तेज गेंदबाज हैं और ज़रूरत पड़ने पर टीम के लिए रन भी बना लेते हैं। सुजीत ने बताया कि साल दो हज़ार चौदह में उन्होंने क्रिकेट खेलना शुरू किया था। अब बीते आठ साल में सुजीत कई द्विपक्षीय और त्रिपक्षीय सीरीज का हिस्सा रह चुके हैं। अब वर्ल्ड कप खेलेंगे। बता दें, धुरवा में एच ई सी की ज़मीन पर बने अस्थायी मकान में रहने वाले सुजीत बेहद गरीब परिवार से आते हैं। सुजीत को मिलाकर परिवार में चार भाई हैं। तीन भाई दिहाड़ी मजदूर करके अब परिवार चलाते हैं। सुजीत कहते हैं कि दृष्टिहीनता के बावजूद इस मुकाम तक पहुंचने में उसके परिवार का बहुत बड़ा योगदान रहा। सुजीत कहते हैं कि उनकी मां शांति देवी ने उनका बहुत साथ दिया। जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने के लिए सरकार लेकर आई है ई व्हीकल पॉलिसी दो हज़ार बाईस। जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों के बीच केंद्र सरकार ने दो हज़ार सत्तर तक नेट जीरो उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया है। इस लक्ष्य की पूर्ति हेतु Jharkhand सरकार ने जुलाई महीने में सौर ऊर्जा नीति की घोषणा की थी।
और अब उन्नीस अक्टूबर को सरकार ने प्रदेश में इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी दो हज़ार बाईस को लागू कर दिया है। इस पॉलिसी का मुख्य उद्देश्य प्रदेश में इलेक्ट्रिक व्हीकल निर्माण की इकाइयों की स्थापना और इसकी खरीद को बढ़ावा देना और इसके लिए ग्राहकों को अनुदान देना है। ज्ञात हो कि फरवरी दो हज़ार उन्नीस में भारत सरकार ने इलेक्ट्रिक व्हीकल के विनिर्माण और इसके प्रसार को मंजूरी दी। साथ ही दो हज़ार इक्कीस में पी एल आई को अधिसूचित किया था। इन तमाम उपयोग का उद्देश्य वाहनों से होने वाले प्रदूषण को कम करना, जलवायु परिवर्तन के बढ़ते गंभीर खतरे को कम करना है। Jharkhand सरकार जो ई व्हीकल पॉलिसी लेकर आई है वो अगले पाँच साल तक के लिए मान्य है। Jharkhand में दिवाली पर लाल रंग के मुर्गे की दी जाती है बलि। Jharkhand में दीपोत्सव को लेकर लोगों में उमंग व उत्सव है। अपने घर को रोशन करने में सभी जुटे हैं। गुमला में दिवाली को लेकर अलग मान्यता है। वैसे तो मूल रूप से पूरा कार्तिक माह और विशेषकर दिवाली से लेकर छठ महापर्व तक समय शाकाहारी को समर्पित है, परंतु गुमला जिला के ग्रामीण क्षेत्र में दिवाली की अमावस्या को सोहराई पर्व के रूप में मनाया जाता है। इस दिन रात को लाल रंग के मुर्गे की बलि दी जाती है। मान्यता है कि ऐसे करने से इष्ट देव प्रसन्न होते हैं और घर में लक्ष्मी का वास होता है। दिवाली के बाद Jharkhand में सोहराई व वंदना पर्व। दिवाली के बाद सोहराई और वंदना पर्व की तैयारी जोरों पर है। बता दें, दिवाली के दूसरे दिन बुधवार को Jharkhand के गांवों में वंदना और सोहराई पर्व मनाया जाएगा। आदिवासी संथाल समाज के लोग सोहराई मनाते हैं, वहीं कुर्मी और अन्य जनजातियां वंदना पर्व मनाती हैं। इसको लेकर ग्रामीण अंचलों में आदिवासी और कुर्मी समाज के लोग अपने अपने घरों को अभी से सजाने में जुटे हैं। घर के अंदर और बाहर की दीवारों पर रंग बिरंगी कलाकृतियां बनाई जाती है। गांव को साफ सुथरा किया जा रहा है। गांव में स्वच्छता अभियान का असर भी दिख रहा है। हर तरफ रंग बिरंगी कलाकृतियां लोगों को आकर्षित कर रही है। लातेहार में बाइक टक्कर में चार युवक घायल, एक की मौत। Jharkhand के लातेहार जिले के सदर थाना क्षेत्र में डी एम कार्यालय के पास दो बाइकों की भिड़ंत में पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। इनमें से एक युवक की मौत हो गई। यह हादसा इतना भीषण था कि देखकर लोग दंग रह गए। दोनों बाइकों की रफ्तार तेज होने के कारण उस पर सवार लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए। घटनास्थल पर लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी, अफरा तफरी मच गई। बता दें, घटना के बाद स्थानीय लोगों ने सभी घायल युवकों को लातेहार सदर अस्पताल पहुंचाया। यहां चिकित्सक डॉक्टर सुनील कुमार भगत प्राथमिक उपचार कर रही हैं। वहीं एक युवक की मौत हो गई है।
धनबाद में गैस टैंकर ने तीन वाहनों में मारी टक्कर, एक की मौत, चार घायल। धनबाद जिले के निरसा थाना क्षेत्र के मुगमा बाईपास में सोमवार की रात अनियंत्रित गैस टैंकर ने तीन वाहनों को टक्कर मारते हुए गोपालपुर निवासी संजय वर्णवाल को अपनी चपेट में ले लिया। इससे उनकी मौत घटनास्थल पर ही हो गई। बता दें, एम्बुलेंस सवार समेत चार लोग घायल हो गए। आक्रोशित लोगों ने करीब चार घंटे तक एन एच को जाम रखा। सड़क जाम करने वाले लोग जिला प्रशासन व एन एच आई के अधिकारियों को घटनास्थल पर बुलाने की मांग कर रहे थे। सूचना मिलते ही विधायक अपर्णा सेनगुप्त समेत पुलिस पदाधिकारी मौके पर पहुंचे और जानकारी ली। खूंटी डबल मर्डर पर बाबूलाल बोले, सरकार की मंशा अपराध नियंत्रण की नहीं। खूंटी में डबल मर्डर की घटना को लेकर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने Jharkhand की कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े किए हैं। बाबूलाल मरांडी ने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि लगता है कि सरकार की मंशा ही नहीं है अपराध नियंत्रण की। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि अपराधियों के मन में पुलिस प्रशासन का रत्ती भर का भय नहीं रह गया है। दरअसल रविवार देर शाम तकरीबन सात बजे खूंटी जिला के मुरहू थाना क्षेत्र में रुमुतकेल पंचायत के प्रधान पचपन वर्षीय सोमा मुंडा और उनके साथ अड़तीस वर्षीय जेम्स पूर्ति की धारदार हथियार से काटकर हत्या कर दी गई है। कहा जाता है कि हॉकी टूर्नामेंट के दौरान हुए एक विवाद में दोहरे हत्याकांड की इस घटना को अंजाम दिया गया। ब्लाइंड स्कूल के नेत्रहीन बच्चों ने सुरमई दीपावली मनाई। बचपन से ही नेत्रहीन बच्चे दीपावली को हर बार खास तरीके से मनाते हैं। इस बार भी Ranchi के ब्लाइंड स्कूल के बच्चों ने अपने स्कूल कैंपस में दिवाली के अवसर पर न केवल मिठाई बांटकर एक दूसरे को बधाई दी, बल्कि गीत गाकर लोगों को हैप्पी दीपावली कहा। बता दें, कोरोना के कारण दो वर्ष के बाद इस बार दिवाली को बहु बाजार स्थित नेत्रहीन विद्यालय के बच्चे खास अंदाज में मना रहे हैं। स्कूल में करीब दो सौ पचास नेत्रहीन बच्चे हैं। पाकिस्तान की हार से Ranchi के सट्टेबाजों की टूटी कमर। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले मैच में विराट कोहली और हार्दिक पांड्या की जोड़ी ने न सिर्फ पाकिस्तान से उस मैच को छीन लिया जो जीत की कल्पना से परे जा चुकी थी, बल्कि Ranchi के सट्टेबाजों की कमर तोड़ दी। जानकारी के मुताबिक भारत और पाकिस्तान के बीच मैच के दौरान सट्टेबाजों को करीब पंद्रह करोड़ का चूना लगा है। पाकिस्तान की तरफ से मिले एक सौ साठ रन के टारगेट को चेंज करने उतरी भारतीय टीम को तीन शुरुआती झटके ने सट्टेबाजों की बाजार की बोलती बढ़ा दी। Jharkhand में महंगी हुई हरी सब्जियां। Ranchi के सब्जी बाजार में सभी सब्जी महंगे बिक रहे हैं। लोकल बाजार में फूलगोभी अस्सी से नब्बे रुपये प्रति किलो बिक रहा है, जबकि सब्जी मंडी में फूलगोभी साठ से सत्तर रुपये किलो तक मिल रहा है। सिर्फ सब्जी के दाम ही नहीं बल्कि फलों के दाम भी आसमान पर हैं। कोई भी फल सौ रुपये प्रति किलो से कम नहीं बिक रहा। बता दें, सब्जी खरीदने आए आम लोगों ने कहा कि कोई भी सब्जी सस्ता नहीं है। उन्होंने कहा कि बढ़ती महंगाई की वजह से त्यौहार फीका हो रहा है। सब्जी खरीदने पहुंचे हैं लेकिन पाव में खरीदने को मजबूर हैं। वहीं व्यापारियों ने बताया कि अचानक ठंड बढ़ने के कारण सब्जियों के दाम में बढ़ोतरी हुई है।
त्योहारों में दस जोड़ी स्पेशल ट्रेनों का होगा परिचालन। दीपावली एवं छठ के मौके पर घर जाने वाले यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए रेलवे ने दस अतिरिक्त स्पेशल ट्रेनों को चलाने का निर्णय लिया है। पूर्व मध्य रेल के विभिन्न स्टेशनों के लिए पहले से चलाए जा रहे स्पेशल ट्रेनों के साथ ही दस जोड़ी स्पेशल ट्रेन को चलाया जाएगा। बता दें, गाड़ी संख्या जीरो आठ छः दो छः हटिया दरभंगा हटिया छठ स्पेशल ट्रेन जो हटिया से सत्ताईस अक्टूबर को तेईस बजकर पैंतालीस मिनट से खुलकर अगले दिन चौदह बजकर तीस मिनट पर दरभंगा जंक्शन पहुंचेगी। नक्सल अभियान में लगे फोर्स ने जंगल में ग्रामीणों संग मनाई दिवाली। सोमवार को पूरे देश ने धूमधाम से दिवाली मनाया। हालांकि इन सब के बीच नक्सल विरोधी अभियान में तैनात जवानों की दिवाली जंगलों में ही मनी। इसकी वजह यह रही कि दिवाली को लेकर पूरे पलामू प्रमंडल में हाई अलर्ट जारी किया गया था। बता दें, बूढ़ा पहाड़ को नक्सलियों से मुक्त कराने के बाद दिवाली को लेकर इलाके में विशेष चौकसी बरती जा रही थी। नक्सल विरोधी अभियान चलाए जाने के साथ साथ जवानों ने स्थानीय ग्रामीणों के साथ दिवाली मनाई। इस दौरान बूढ़ा पहाड़ समेत कई इलाकों में सुरक्षा बलों ने दिवाली को लेकर ग्रामीणों के बीच मिठाई बांटी। पलामू रेंज के डी आई जी राजकुमार लकड़ा ने बताया कि दिवाली को लेकर अलर्ट जारी किया गया था। Jharkhand में दबिश देने गई मुंबई पुलिस टीम पर हमला। Jharkhand में चोरों को पकड़ने गई मुंबई पुलिस पर आरोपित के भाइयों और ग्रामीणों ने हमला किया है। गिरफ्तारी से बचने के लिए पुलिस टीम पर पथराव किया, जिसमें सहायक पुलिस इंस्पेक्टर घायल हो गया। घायल होने के बावजूद उसने हिम्मत नहीं हारी और एक आरोपित को पकड़ लिया है, जबकि अन्य आरोपित भागने में सफल हो गए। पुलिस सूत्रों के मुताबिक एम एच बी पुलिस के सूर्यकांत पावर बारह सितंबर को दहिसर पश्चिम इलाके में दीपमाला ज्वेलर की दुकान में सेंधमारी कर फरार हुए चोरों को पकड़ने के लिए अपनी टीम के साथ Jharkhand गए थे। Jharkhand में डेटा लीक का मामला, चार लाख लोगों का डिटेल साइबर ठग के पास। Jharkhand में दो ठगों की गिरफ्तारी के बाद देश में लोगों की गोपनीय जानकारी की सुरक्षा पर सवाल उठ खड़े हुए हैं। देश के चार लाख लोगों का गोपनीय डेटा बाजार में आ चुका है। इसका खुलासा गिरिडीह में दो ठगों की गिरफ्तारी से हुआ है। इस गोपनीय वित्तीय डेटा के जरिए लोगों से ठगी किए जाते थे। इनके पास मिली फाइनेंशियल डेटा से पता चलता है कि एस बी आई कस्टमर, कारोबारी और I T कर्मचारी इनके निशाने पर थे। इनके पास से दस हज़ार कारोबारियों समेत चार लाख लोगों का संवेदनशील निजी और वित्तीय डेटा मिला है। उन्नीस जिलों में तेज रफ्तार से जान गंवाने वाले बढ़े। राज्य में तेज रफ्तार से जान गंवाने वालों की संख्या में इजाफा हुआ है। पिछले वर्ष दो हज़ार इक्कीस जनवरी से अगस्त तक में तेईस सौ दो लोगों की मौत सड़क हादसे में हो गई थी। वहीं इस वर्ष दो हज़ार बाईस में पच्चीस सौ बानवे लोगों की मौत हुई है, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में दो सौ नब्बे बारह फीसदी ज़्यादा है। बता दें, उन्नीस जिलों में Ranchi, बोकारो, चतरा, चाईबासा, देवघर, धनबाद, गढ़वा, गिरिडीह, गोड्डा, हजारीबाग, जमशेदपुर, खूंटी, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पाकुड़, पलामू, रामगढ़ व सरायकेला में पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष ज़्यादा मौत दर्ज की गई है। Jharkhand सरकार लेने जा रही बड़ा फैसला। Jharkhand में राज्य सरकार के विभिन्न विभागों व कार्यालयों के सारे दस्तावेज पत्र व फाइल डिजिटलाइज्ड होंगे। पूर्व के सभी दस्तावेज पत्र और फाइलों को स्कैन कर उसे डिजिटल रूप में बदलकर एक जगह जमा किया जाएगा, ताकि जरूरत पड़ने पर उनका आसानी से उपयोग किया जा सके। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर सूचना तकनीकी एवं ई गवर्नेंस विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसकी जिम्मेदारी निजी क्षेत्र की किसी एजेंसी को दी जाएगी, जिसके चयन की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। गिरिडीह के अरुण को जी आर पी जवानों ने दो सौ रुपये के लिए ट्रेन से दिया धक्का। Jharkhand के गिरिडीह के रहने वाले एक शख्स की प्रयागराज इलाहाबाद में ट्रेन से गिरकर दर्दनाक मौत हो गई। आरोप है कि उन्हें जी आर पी के जवानों ने चलती ट्रेन से धक्का दे दिया था। मामले में दो जवानों को हिरासत में लिया गया है। बता दें, गिरिडीह के राजधनवार से विधायक और बी जे पी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने घटना पर दुख जताते हुए परिजनों से मुलाकात करने की बात कही है। गौरतलब है कि गांवा थाना क्षेत्र अंतर्गत आरा गारो गांव निवासी अरुण भुइयां मुंबई में रहकर काम कर रहा था। वो दिवाली में घर आने के लिए ट्रेन में सवार हुआ था। स्टेशन पहुंचा तो देखा मुंबई मेल रवाना हो रही है। उन्होंने बताया कि ट्रेन निकलने वाली थी, इसलिए वो टिकट नहीं खरीद सका। रास्ते में उसने टी टी से टिकट बनवाया और जनरल कोच में सफर करने लगा। मैट्रिक इंटर का प्रायोगिक परीक्षा फरवरी में। मैट्रिक और इंटरमीडिएट दो हज़ार तेईस की परीक्षा मार्च के पहले सप्ताह से शुरू होगी। इससे पहले इसकी प्रायोगिक परीक्षाएं होगी। बता दें, फरवरी में प्रैक्टिकल की परीक्षा ली जाएगी। इसके अलावा जिन विषयों में प्रैक्टिकल नहीं होता है उस पर आंतरिक मूल्यांकन भी किया जाएगा। स्कूलों में आंतरिक मूल्यांकन होगा। इसमें स्कूल के शिक्षकों के अलावा दूसरे स्कूल के एक शिक्षक भी रहेंगे। उनकी देखरेख में ही इनका संचालन होगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा के बाद आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा होगी। अप्रैल के तीसरे सप्ताह से इसका आयोजन किया जा सकेगा। Jharkhand में करंज के तेल से जलाते हैं दीपावली पर दिए। Jharkhand में जिस विशेष तेल का इस्तेमाल होता है उसका नाम करंज है। बता दें, Jharkhand में करंज के तेल से दिए जलाए जाते हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि करंज के तेल का इस्तेमाल सिर्फ Jharkhand में ही होता है। जंगलों में मिलने वाले करंज के बीज से निकलने वाले इस तेल में कई तरह के औषधीय गुण भी होते हैं। कहते हैं कि करंज तेल के गंध से मच्छर भागते हैं, इसलिए इस तेल का इस्तेमाल दिए जलाने में किए जाते हैं। पहले आदिवासी बहुल इलाकों में ही इस तेल का इस्तेमाल होता था, लेकिन धीरे धीरे अब शहरों में भी बड़े पैमाने पर करंज के तेल का इस्तेमाल होने लगा है।
टाटा नगर से गोड्डा के लिए सीधी ट्रेन सेवा शुरू। दिवाली के दिन जमशेदपुर के लोगों को बड़ी सौगात मिली है। सोमवार चौबीस अक्टूबर को टाटा नगर से एक नई ट्रेन की शुरुआत हुई। यह ट्रेन टाटा नगर रेलवे स्टेशन से गोड्डा तक जाएगी। सांसद विद्युत वरण महतो ने टाटा नगर रेलवे स्टेशन से टाटा गोड्डा टाटा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। जमशेदपुर रहने वाले अंग प्रदेश के लोगों की अरसे से मांग थी कि भागलपुर के लिए टाटा से सीधी ट्रेन सेवा शुरू होनी चाहिए। Jharkhand के जंगली बंदर बिस्कुट चिप्स खाकर पड़ रहे बीमार। Jharkhand के लातेहार जिला में पतकी जंगल, यहाँ हजारों बंदर हैं जो कुरकुरे, चिप्स, बिस्कुट, बादाम, ब्रेड, रोटी आदि खाने के आदी हो गए हैं। तले भुने भोजन के साथ इनके पेट में प्लास्टिक भी जाने लगा है। इसकी वजह से बंदरों में कई तरह की बीमारियां हो रही है। उनमें तेजी से चर्म रोग भी फैल रहा है। गला, फेफड़ा, पेट की बीमारियां भी बंदरों को हो रही है। वन्य प्राणी विशेषज्ञ डॉक्टर दयाशंकर श्रीवास्तव ने बताया है कि आसानी से भोजन मिल जाने की वजह से बंदरों ने अपना स्वाभाविक खाना छोड़ दिया। उनका व्यवहार बदल गया है। यह जंगली बंदरों के जीवन के लिए खतरा है। उनका कहना है कि पतकी जंगल से गुजरने वाले लोग पुण्य कमाने के लिए बंदरों को भोजन दे रहे हैं, लेकिन इससे बंदरों की प्रकृति में बड़ा बदलाव आया है। वे पालतू बंदरों की तरह व्यवहार करने लगे हैं। ये बंदरों के लिए ठीक नहीं है। Jharkhand में चार्जिंग स्टेशनों की मंजूरी। Jharkhand सरकार की नई इलेक्ट्रॉनिक पॉलिसी में चार्जिंग स्टेशनों की व्यवस्था की गई है, जिसके तहत दो तीन तरह से चार्जिंग स्टेशनों की व्यवस्था की गई है। बता दें, इनमें से पहला पब्लिक चार्जिंग स्टेशन, वहीं दूसरा सेमी पब्लिक चार्जिंग स्टेशन, वहीं तीसरा स्लो चार्जिंग स्टेशन है। इनमें पब्लिक चार्जिंग स्टेशन में सार्वजनिक चार्जिंग स्टेशनों में बिजली से चार्जिंग की सुविधा उपलब्ध होगी, पार्किंग के लिए जगह होगी, साथ ही यहाँ उपयोग के लिए कोई प्रतिबंध नहीं होगा। वहीं सेमी पब्लिक चार्जिंग स्टेशन अस्पताल, shopping complex, mall, cinema hall आदि के परिसर में बनाए गए चार्जिंग स्टेशनों में चार्जिंग की सुविधा कुछ प्रतिबंधों के साथ मिलेगी। धनबाद में ऑटो पलटने से दो की मौत, सोलह घायल। दीपावली की खुशियां गम में बदल गई है। सड़क हादसे में दो लोगों की मौत हो गई जबकि सोलह लोग घायल हो गए हैं। धनबाद जिले के टुंडी के लोहर बरवा मुख्य सड़क पर जयनगर के पास मालवाहक ऑटो के पलट जाने से ठेठा टाण गांव के अठारह ब्राह्मण घायल हो गए। स्थानीय युवाओं एवं बरवड़वा पुलिस के सहयोग से सभी घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया, जहां इलाज के क्रम में कैलाश पांडे एवं मुन्ना पांडे की मौत हो गई।
dumka में चूल्हे की चिंगारी से झोपड़ी में लगी आग, तीन माह की बच्ची की मौत। रोशनी के त्यौहार दीपावली पर सोमवार को dumka और गोड्डा के दो घरों में अंधेरा छा गया। बता दें, dumka जिले के शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र के आसना गांव में तीन माह की दूधमुही बच्ची सोमवार को जिंदा जलकर मर गई। इस दौरान आसपास के लोग तमाशबीन बने रहे। जानकारी के अनुसार पलासी गांव निवासी उमेश लाल महतो की शादी आसना गांव की हीरा मुन्नी सोरेन के साथ तीन वर्ष पूर्व हुई थी। गरीबी के कारण ये लोग मध्य विद्यालय आसना से महज कुछ दूर खुले मैदान में झोपड़ी बनाकर रह रहे थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.